हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे fifteenth mock test paper of Hindi section की। यदि अभी तक आपने 14 मॉक टेस्ट पेपर पूरे के पूरे अटेम्प्ट नहीं किए हैं तो वो भी आपके लिए प्लेलिस्ट प्रोवाइड की जा चुकी है। वहाँ पर प्लेलिस्ट में जाएँ और पूरे के पूरे मॉक टेस्ट पेपर डाउनलोड करके आप अटेम्प्ट कर सकते हो। चलिए मूव करते हैं इस वीडियो के कंटेंट की ओर। हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वाक्य के क्वेश्चन की ओर। वाक्य के क्वेश्चन पर ज़्यादा फोकस रहेगा, संधि विच्छेद होंगे और शब्द रस अलंकार वाले टॉपिक होंगे, रचयिता वाले टॉपिक होंगे, शुद्ध शब्द होंगे। इसमें यही पाँच से छः टॉपिक हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन के बारे में। चलिए मूव करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर, मीन्स 201 सीरियल नंबर की। कौन सा क्वेश्चन है? वह कौन सा व्यक्ति है जिसने जवाहरलाल नेहरू का नाम न सुना हो? वाक्य क्या है? संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, सरल वाक्य, इनमें से कोई नहीं। तो उम्मीद करता हूँ अभी तक आपने उत्तर दे दिया होगा। तो इसका सही जवाब है option number B is the correct answer. Next है आपका 102 क्वेश्चन क्या है? वाक्य के घटक होते हैं उद्देश्य और विधेय, कर्ता और क्रिया, कर्म और क्रिया, जो कर्म और विशेषण। तो इसका सही जवाब है option number A is the correct answer. Next है आपका 103 क्वेश्चन क्या है? निम्न वाक्यों में से संयुक्त वाक्य कौन सा है? रूपा चाहती है कि वह नौकरी करे। गीता जिससे घर में रहती है, जिस घर में रहती है बहुत गंदा है। वह खाना खाकर सो गया, उसने खाना खाया और सो गया। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number D is the correct answer. Next है आपका one two one zero four, one zero four question क्या है? निम्न वाक्यों में से मिश्र वाक्य कौन सा होता है? चोर को देखकर सिपाही पकड़ने दौड़ा। सेठ जानता था, जानता है कि नौकर ईमानदार है। नेताजी भाषण देकर चले गए। बिजली नहीं थी इसलिए अंधेरा था। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट है आपका वन टू जीरो फाइव क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से विराम चिन्ह नहीं है। अल्प विराम, अवतरण, निषेध विराम, निषेध चिन्ह, पूर्ण विराम चिन्ह। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer. Next है आपका 206 क्वेश्चन क्या है? इनमें से कौन सा विराम चिन्ह है ऐसा है जो हिंदी में अंग्रेजी भाषा में नहीं लिया गया है? ए ऑप्शन है करेक्ट, बी है, सी है या डी है। कौन सा है करेक्ट ऑप्शन? तो इसका सही जवाब है option number D is the correct answer. Next है आपका वन टू जीरो सेवन्थ क्वेश्चन क्या है?
वाक्य के अशुद्ध वाक वाग का चयन कीजिए। राम ने धनुष भंग कर देते ही या दूसरे राजाओं के। नेक्स्ट है आपका बक्ष पर सांप लौटने लगे। नेक्स्ट है कोई त्रुटि नहीं। आपको बताना है कौन से, आपको एरर बताना है कौन से पार्ट में एरर है। राम के धनुष भंग करते ही दूसरे राजाओं के बक्ष पर सांप लौटने लगे, कौन से एरर में एरर है, कौन से पार्ट में? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number one two zero seven का option number C is the correct answer. बक्ष पर सांप लौटने लगे, एरर है इसमें। नेक्स्ट है आपका अशुद्ध वाग वही है, वाक्य में अशुद्ध वाग आप देखिए कौन सा करेक्ट आंसर है। तुम कक्षा में आते हो या कोई त्रुटि नहीं, साथ क्यों नहीं लाते तो तुम्हारी पुस्तक साथ क्यों नहीं लाते, यह आपने बताना है कौन से ऑप्शन में आपका एरर है। तो इसका सही जवाब है option number D is the correct answer. क्या है पूरा सेंटेंस? तुम कक्षा में आते हो तो तुम्हारी पुस्तक साथ क्यों नहीं लाते हो, ये पूरा क्वेश्चन था, ये आपको बताना था। नेक्स्ट है आपका समुद्र मंथन करना का अर्थ क्या होता है? मुहावरा है घोर तप करना, कठोर परिश्रम करना, दृढ़ प्रतीक्षा करना या उद्देश्य का को प्राप्त करना। तो इसका सही जवाब है option number B is the correct answer. Next है आपका two zero two one ten means two hundred ten question क्या है? विरोध करने के लिए, विरोध करने के लिए कौन सा मुहावरा सही है? सिर उठाना, सिर झुकाना, सिर काटना या सिर चढ़ाना। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B is the correct answer. Next है आपका दो सौ ग्यारहवां क्वेश्चन क्या है? नाश कर देने के लिए सही मुहावरा क्या है? पानी में आग लगाना, पानी भरना, पानी फेर देना, पानी पानी होना। तो इसका सही जवाब है option number B is the correct answer. Next है आपका टू वन टू क्वेश्चन क्या है? रहीमन पानी रखिए, बिन पानी पर पानी सब सून में कौन सा अलंकार है? यमक, श्लेष, यतियो युक्ति, अतिशयोक्ति, अनुप्रास। तो इसका कौन सा अलंकार सही है यह आपने बताना है। उम्मीद करता हूँ अभी तक आपने बता दिया होगा उत्तर। तो इसका सही जवाब है option number B is the correct answer. Next है आपका दो सौ तेरहवां क्वेश्चन क्या है? युगुत्सा कौन सा रस का स्थायी भाव है?
बीभत्स, अद्भुत, करुण या शांत रस। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A is the correct answer. Next है दो सौ चौदहवां क्वेश्चन कौन सा है? छंद की रचना किसके द्वारा होती है? स्वर के समायोजन से, गणों के समायोजन से, ध्वनियों के समायोजन से या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है option number A is the correct answer. Next है आपका दो सौ पंद्रहवां क्वेश्चन कौन सा है? ब्रह्मगीत के रचयिता है विद्यापति, शिव सिंह, सूरदास या गण गणानंद। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C is the correct answer. Next है आपका दो सौ सोलहवां क्वेश्चन कौन सा है? प्राण प्रिया की प्राण प्रिया का सही समानार्थी शब्द बताइए। सहचारी, संगिनी, प्रेमिका, अर्धांगिनी। तो इसका सही जवाब है option number D is the correct answer. Next है आपका दो सौ सतारवा क्वेश्चन, दुरित दुख दैन्य न थे जब ज्ञात परिचित जरा मरण प्रूत प्रभु पात पंक्ति के रचनाकार हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा, सुमित्रा नंदन पंत या जयशंकर प्रसाद। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका सही ऑप्शन है option number C is the correct answer, Sumitra Nandan Pant. Next है आपका दो सौ अठारहवां क्वेश्चन कौन सा है? दिए गए विकल्पों में मारुत का पर्यायवाची शब्द बताना है आपको, देवता, वायु या पृथ्वी, तालाब। तो इसका सही जवाब है option number B is the correct answer. Next है आपका दो सौ उन्नीसवां क्वेश्चन, सुहाग के नुपुर के रचयिता है प्रेमचंद, मोहन राकेश निराला या अमृता लाल नागर। तो इसका सही जवाब है option number C is the correct answer, Nila Nirala. Next है दो सौ बीसवां क्वेश्चन क्या है? ए ए ओ ओ कौन सा स्वर है? दीर्घ स्वर, संयुक्त स्वर, ह्रस्व स्वर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है option number B is the correct answer. उम्मीद करता हूँ अभी तक आपने ट्वेंटी के ट्वेंटी अटैम्प्ट कर लिए होंगे। यदि आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप निश्चित रूप से कमेंट बॉक्स में या इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। आप ना अपना अपना स्कोर बताना है, ट्वेंटी में से आपके कितने आए, सत्रह, अठारह, सोलह, जितने भी आपके मार्क्स आए वो आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताने हैं। यदि आपको ये Video पसंद आई तो आप इस Video को एक Like कर सकते हैं, बिकॉज आपके एक Like से हमें मोटिवेशन मिलता है। Video को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करना आपकी जिम्मेवारी होती है होती है। मेरा काम होता है मेरे Video को बनाना और काम आपको अच्छे से मालूम है आपका और मेरे मुझे मेरा। इस Video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।